respiration मतलब सांस लेना। सांस लेने की पद्धति से हम acid बनाते भी हैं, निकालते भी हैं। जो बेसिक रूल क्या था कि आप कुछ भी करेंगे acid बनेगा।
जी
तो सांस अगर आप नॉर्मली ले रहे हैं तो acid बन रहा है, अगर deep breathing करेंगे तो एल्कली बनेगा या एंटासिड बनेगा। इसीलिए deep breathing को एल्कलाइन ब्रीदिंग कहते हैं। वो acid, वो सिर्फ ब्रीदिंग के acid को ही नहीं, पूरे Body के acid को निकालता है। इसीलिए deep breathing से अनुलोम विलोम करके लोग कितना फेमस हो गए, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, सबको पता है। वो सिर्फ ये करके, because ये एक 1/4 टूल है, ये 1/4 टूल है ये सारा कुछ ये करने के लिए। तो अगर चार आपके पास पिलर्स हैं तो चार में से एक पिलर है respiration.
जी
आपको बैकड्रॉप में दिख रहा होगा मेरे father, elderly gentleman, he is exercising at the age of 87 और वो बहुत ठीक से एक्सरसाइज करते हैं।
ji.
Nonetheless we'll come back to the topic. तो <clears throat> respiration आप अगर डीप लेते हैं तो आप एल्कलाइन ब्रीदिंग कर रहे हैं, acid को निकाल रहे हैं। अगर आप डीप नहीं लेते हैं तो आप acid में वृद्धि कर रहे हैं। इसलिए जब भी सांस लें, लंबी सांस लें। इसके ऊपर आप भी एक वीडियो बना चुके हैं, मैं देख चुका हूं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
डॉक्टर साहब एक चीज जरा थोड़ा सा कट कट करके करते हैं। अल्कलाइन कितना इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, थोड़ा इस पे थोड़ा सा लोग दर्शकों को बताएंगे, उनको समझ में आएगा कि क्यों आप बार बार अल्कलाइन होने की बात करते हैं, how basic it is for our good health.
Acidity में Body जलती है, Alkalinity में पलती है।
Beautiful, <laughs> wow,
अब मैं आपको बताऊं, Ocean alkaline है, जीवन पलता है उसमें।
so nice.
आपका ब्लड एल्कलाइन है, आपका जीवन पलता है उसमें। साइनाइड से पॉइजनिंग में डेथ कैसे होती है? ब्लड एसिडिक हो जाता है एंड the person dies. तो Alkalinity कितना इंपॉर्टेंट है ये, और इससे ज्यादा स्ट्रेस करने की जरूरत नहीं, ये नहीं है। और ACIDITY का ओवरबर्डन ब्लड को धीरे धीरे एसिडिक करता जाता है, जिससे डिजीजेस आने लगती हैं।
जी
और अगर कोई चिंगारी है, सब जगह फ्यूल है, लेकिन उसमें सिर्फ एक चिंगारी की जरूरत है। ये चिंगारी ACIDITY देती है। आप दुनिया के किसी पेशेंट से मिल लीजिए, उसको कोई भी बीमारी है, आपको पहली चीज वो ये वो जरूर आपको बताएगा कि या तो उसको acidity है या constipation है। आप कर लीजिए, आप जितने भी cancer पेशेंट्स को जानते हैं उनको फोन करके पूछिए कि आपको constipation है, वो बोलेगा है। Acidity है, है। कितने साल से है? सबसे पहले वही शुरू हुआ, उसके बाद cancer आया। See, I am talking about the basic building blocks of health and building blocks of disease, which was your topic today. So I'm coming to the basics.
Ji.